आज मैंने पनीर के बहुत ही अच्छे स्टफिंग से भरे हुए पराठे बना करके तैयार किए हैं। यहाँ पर मैंने छोटा सा टुकड़ा पनीर का लिया है। आप जितनी क्वांटिटी में पराठे बनाना चाहते हैं, आप उतने ही पनीर ले लें। दोस्तों, यदि आपने एक बार इस तरीके से पनीर के पराठे बना लिए तो आपके जो पनीर के पराठे हैं बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और बहुत ही अच्छे, एकदम बिल्कुल स्टफिंग से भरे हुए बनेंगे और खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। इस तरीके से मैंने पनीर को कद्दूकस की मदद से कद्दूकस कर लिया है। आप हाथों से मैश करना चाहते हैं तो हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। यदि गुठलियाँ रहेंगी तो बेलते समय आपको दिक्कत आएगी और पराठे जो आपके हैं अच्छे से बनेंगे नहीं और फटेंगे। मैं इसी तरीके से सारी पनीर को अच्छे से कद्दूकस कर लूँगी। देख पा रहे होंगे दोस्तों, मैंने इस तरीके से सारी पनीर को अच्छे से कद्दूकस करके रख लिया है। अब मैं इसकी और आगे की तैयारी करूँगी। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गेहूँ का आटा ले लिया है, यानी कि छोटे कप से दो कप के करीबन। और यहाँ पर मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा घी। आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से इसमें थोड़ा अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिए नमक और थोड़ी सी डाल दूँगी अजवाइन। अजवाइन डालना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। अजवाइन से इसमें टेस्ट भी अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। सारी चीज़ों को मैं हाथों से अच्छे से मिक्स कर दूँगी। दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैंने यहाँ पर एक गिलास भर के नॉर्मल पानी ले लिया है और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के जैसा आप रोटी के लिए आटा लगाते हैं उसी तरीके से पराठे के लिए भी आटा लगाना है। चाहे रोटी से थोड़ा नरम हो जाए आटा, लेकिन हार्ड नहीं होना चाहिए। जब आप आटा अच्छे से लगाएँगे तो तो आपके जो पराठे हैं बहुत ही अच्छे, एकदम बिल्कुल सॉफ्ट फूले फूले बन करके तैयार होंगे। देखो मैंने आटा को लगा लिया है और ढक करके कम से कम पाँच छः मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी, जब तक पनीर की मैं अच्छे से स्टफिंग बना करके तैयार करूँगी। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ की प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। बिना प्याज के आप बनाना चाहते हैं तो बिना प्याज से भी बना सकते हैं। और नॉर्मल से डाल देंगे मसाले, यानी कि लाल मिर्च पाउडर। आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला और डाल दूँगी नमक। और यदि आप इसमें थोड़ी सी हींग डालना चाहते हैं तो हींग भी डाल सकते हैं। हींग से भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मैं इसमें अच्छे से हाथों से इस तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स कर दूँगी। आप कोई और मसाले डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, जैसे कि पनीर मसाला है, पाव भाजी मसाला, पास्ता मसाला, मैगी मसाला, लेकिन मैंने यहाँ पर कोई भी मसाला नहीं डाला है। ओनली जो गरम मसाला होता है मैंने उसको ही थोड़ा सा डाल दिया है। इतने ही मसाले में बहुत ही अच्छी स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है। और जो मेरा आटा है, आटा भी अच्छे से फूल चुका है। अब मैं इसकी थोड़ी बड़ी बड़ी सी लोइयाँ कट करूँगी, जिससे मैं इसके अंदर स्टफिंग भरूँ तो थोड़ी ज़्यादा स्टफिंग आ जाए। यदि आप छोटी लोई लेंगे तो इसमें थोड़ी सी स्टफिंग आएगी। मैंने यहाँ पर एक बड़ी लोई ले करके हल्का सा मैं इसको बेल करके थोड़ा बड़ा कर लूँगी, कटोरी जैसा बना लूँगी, जिससे इसमें अच्छे से स्टफिंग भर जाए। जितनी पराठे में स्टफिंग होगी उतने ही पराठे खाने में अच्छे लगेंगे। मैंने इस तरीके से रोटी को थोड़ा बड़ा बेल लिया है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा, और इसमें अच्छे से स्टफिंग भर दूंगी। जितनी स्टफिंग आ जाए उतनी ही आपको इसमें अच्छे से भर देना और अच्छे से इसको बंद कर देना। देखो इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से बंद कर दिया है और जो इसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा आटा होगा उस आटे को मैं निकाल करके फेंक दूंगी और हाथों से अच्छे से इस तरीके से दबा दूंगी, जिससे जो मैंने इसके अंदर स्टफिंग भरी है वो चारों तरफ अच्छे से हो जाए। और हाथों से देखो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया है, जिससे मेरी स्टफिंग चारों साइड अच्छे से एक जैसी हो चुकी है। और थोड़ा सा मैंने सूखा आटा लगा करके हल्के हाथों से बेल लूँगी, बड़े ही आराम से बेल जाती है। लेकिन आपको प्याज को काटते समय ध्यान देना है कि थोड़ा हल्का हल्का सा ही काटना है। देखो इस तरीके से मेरी स्टफिंग से भरे हुए पराठे बेल चुके हैं। इसी तरीके से मैं दो तीन पराठे को बेल करके तैयार कर लूँगी। यदि आप डायरेक्ट बेलना चाहते हैं और सेंकना चाहते हैं तो आप दोनों काम एक साथ कर सकते हैं, लेकिन मैंने दो तीन पराठे सेक करके रख लिए हैं और जो बाकी के बचे हैं उनको मैं एक एक करके बेलती जाऊंगी और सेंकती जाऊंगी। जब मैं एक साइड से मैंने थोड़ा सा इनको सेंक लिया है और पलट दिया था, दोनों साइड हल्का हल्का सा बिना तेल घी से अच्छे से सेंक लिया है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा घी लगाती जाऊंगी और दोनों साइड अच्छे से सेंक लूँगी, जिससे जो मेरे पराठे हैं पनीर के बहुत ही अच्छे बन करके तैयार होंगे। और पहले तो मैंने इसको तेज़ गैस पर सेंका है, फिर मैंने कर दिया है गैस को मीडियम। अब मीडियम गैस पर घी लगाते हुए अच्छे से दोनों साइड से करारे करारे से पराठे सेंक करके तैयार कर लूँगी। देखो इसमें बहुत ज़्यादा घी या तेल नहीं लगता है, थोड़े से घी तेल में जो पराठे हैं बन करके तैयार हो जाते हैं। दोनों साइड मैंने पलट पलट के पराठे को अच्छे से सेंक लिया है।
और इसमें कम से कम छोटी चम्मच से दो तीन चम्मच घी लगा है। इतने में ही पराठा मेरा अच्छे से करारा करारा सा सिक करके तैयार हो चुका है। और जो मेरे बाकी के पराठे बचे हैं, उनको भी मैं इसी तरीके से सेक करके तैयार कर लूँगी। यदि आपका तवा बहुत ज़्यादा ठंडा हो चुका हो तो आप थोड़ा सा इसको गर्म कर लें, फिर इसमें पराठा डाल दें। यदि आपने डायरेक्ट ही धीमी गैस पर पराठे को सेंका है तो जो आपका पराठा है कड़ा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनेगा। इसलिए पहले इसको तेज़ गैस पर सेंकना है, फिर दोनों साइड से हल्का हल्का सिक जाएगा तो फिर आपको कर देना गैस को मीडियम। मीडियम गैस पर घी तेल लगाते हुए अच्छे से दोनों साइड सारे पराठे को सेक करके तैयार कर लेना है। देख पा रहे होंगे दोस्तों, आज जो मेरे पनीर के पराठे एकदम बिल्कुल करारे करारे बन करके तैयार हो चुके हैं। पनीर के पराठे तो किसको खाना पसंद नहीं है। पनीर के पराठे आलू से पराठे, आलू के पराठे से अच्छे लगते हैं। देखो मैंने इसी तरीके से सारे पराठे अच्छे से सेक करके तैयार कर लिए हैं। या तो आप इसको चटनी के साथ खाएं या फिर किसी सॉस के साथ खाएं, नहीं तो आप ऐसे ही खा लें चटनी या फिर किसी अचार के साथ। बहुत ही अच्छी स्टफिंग से भरे हुए आज के जो मेरे पनीर के पराठे हैं एकदम बिल्कुल सॉफ्ट बन करके तैयार हो चुके हैं। दोस्तों जब आप इस तरीके से पराठे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे आपके पराठे बन करके तैयार होंगे। यदि आप सफ़र में ले जाना चाहते हैं तो सफ़र के लिए भी इसी तरीके से पराठे बना करके तैयार कर सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।